हेलो मित्रों, आप सभी का हमारे YouTube channel study on track पर हार्दिक स्वागत है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे। आज का हमारा विषय है मध्यकालीन भारत के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। हमने कुछ प्रश्नों के संकलन लिए हुए हैं, जिससे हमारा यह प्रयास है कि वन लाइनर के रूप में इसे हम आपको प्रोवाइड कराएंगे और यह आपके आने वाले एग्जाम्स में काफ़ी फायदेमंद साबित हों। साथ ही साथ हम ऐसे ही मध्यकालीन भारत के और भी प्रश्नों के संकलन, साथ ही साथ और भी विषयों के संकलन लाएंगे वन लाइनर के रूप में भी, ताकि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल प्रोवाइड कराया जा सके, आपका अच्छे से रिवीजन हो सके, ताकि एग्जाम में आपको बेहतर परफॉर्म करने के लिए एक सही दिशा में अच्छे नॉलेज के साथ प्रश्नों का संकलन प्राप्त हो सके। ठीक है, हम शुरुआत करते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है कि महमूद गजनवी ने भारत पे सत्रह बार आक्रमण किया। अगर हमसे यह पूछ लिया जाएगा कि महमूद गजनवी ने भारत पे कितनी बार आक्रमण किया था, तो हमारा प्रश्न उत्तर होगा सत्रह बार। महमूद गजनवी का सबसे चर्चित आक्रमण एक हजार पच्चीस ईस्वी में सोमनाथ मंदिर पर हुआ, जिसमें मंदिर में लूटपाट की गई। मोहम्मद गोरी ने भारत पर पहला आक्रमण ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में किया था। यह आक्रमण मुल्तान एवं सिंध पर था। मोहम्मद गोरी का दूसरा आक्रमण ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में पाटन, गुजरात, जो कि वर्तमान गुजरात में है, यहाँ के शासक भीम द्वितीय ने गोरी को बुरी तरीके से परास्त किया था। तराइन का युद्ध, तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे नाइन्टी वन ईस्वी में मोहम्मद गोरी व चौहान के बीच हुआ। इसमें चौहान विजयी रहे। तराइन का युद्ध, तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का द्वितीय युद्ध, यह आपका काफी फेमस युद्ध है। यह आपके एग्जाम में कई बार प्रश्न इसका पूछ चुका है। ठीक, तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में मोहम्मद गोरी और चौहान के बीच में हुआ। इसमें गोरी को विजय प्राप्त हुई। गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने की। वह गोरी का गुलाम था। कुतुब मीनार की नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही डाली थी। इसका निर्माण इल्तुतमिश ने करवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श, लाखों का दान देने वाला भी कहा जाता था। ठीक है, लाख बख्श, लाखों का दान देने वाला भी कहा जाता था।
प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला ऐबक का सहायक सेनानायक बख्तियार खिलजी था। बख्तियार खिलजी ही था जिसने नालंदा विश्वविद्यालय को पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया था। इल्तुतमिश ने लाहौर से राजधानी को स्थानांतरित करके दिल्ली लाया। इल्तुतमिश पहला शासक था जिसने बारह सौ उनतीस ईस्वी में बगदाद के खलीफा के सुल्तान पद की वैध स्वीकृति प्राप्त की। इल्तुतमिश की पुत्री रजिया ने 1236 ईस्वी में स्थानीय जनता के सहयोग से दिल्ली के सिंहासन पर अधिकार कर लिया। इस प्रकार रजिया बेगम प्रथम मुस्लिम महिला थी जिसने शासन की बागडोर संभाली। राज दरबार में सिजदा एवं पैबोस प्रथा की शुरुआत बलबन ने की थी। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को नगद वेतन देने एवं स्थायी सेना की नींव रखी। अलाउद्दीन ने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया। अमीर खुसरो, जिसे मोहम्मद हसन के नाम से भी जानते हैं, अलाउद्दीन के दरबारी कवि थे, उसे सितार एवं तबले के आविष्कार का श्रेय दिया जाता है अमीर खुसरो को। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए अमीर ए कोही नामक एक नवीन विभाग की स्थापना की। फिरोज तुगलक ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू करने वाला पहला मुसलमान शासक था। कौन था? फिरोज तुगलक। सुल्तान फिरोज तुगलक ने अनाथ मुस्लिम महिलाओं, विधवाओं एवं लड़कियों की सहायता के लिए एक नए विभाग दीवाने खैरात की स्थापना की। फिरोज तुगलक ने पांच बड़ी नहरों का निर्माण करवाया। 1504 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की, उसे अपनी राजधानी बनाया। भूमि के मापन के लिए प्रामाणिक पैमाना गजे सिकंदरी का प्रचलन सिकंदर लोदी ने किया। 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी ने इब्राहिम लोदी बाबर से हार गया। यानी कि पानीपत का जो प्रथम युद्ध है यह इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुआ था, जिसमें कि इब्राहिम लोदी मारा जाता है 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने की। विजयनगर के तुलु वंश का महान शासक कृष्णदेव राय था। कृष्णदेव राय तुलु वंश से संबंधित थे, विजयनगर के थे। कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे, जिन्हें अष्टदिग्गज कहा जाता था। नांगलपुर नामक नए नगर, हजारा एवं विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण कृष्णदेव राय ने करवाया था।
मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में हसन गंगू ने बहमनी राज्य की स्थापना की। मुगल वंश का संस्थापक बाबर था। विलग्राम का युद्ध, जिसे हम कन्नौज के युद्ध के नाम से भी जानते हैं, 17 मई 1540 ईस्वी में, 17 मई 1540 ईस्वी में शेर खां एवं हुमायूं के बीच हुआ। इस युद्ध में हुमायूं पराजित हुआ, शेर खां की विजय हुई। हुमायूं ज्योतिष में विश्वास रखता था, इसलिए उसने सप्ताह के सातों दिनों सात रंग के कपड़े पहनने के नियम बनाए। शेरशाह ने 178 ग्रेन चांदी का रुपया एवं 380 ग्रेन तांबे के दाम चलवाए। शेरशाह ने ग्रांड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई। जहांगीर को न्याय की जंजीर के लिए याद किया जाता है। न्याय की जंजीर सोने की बनी थी। अगर आपसे यह प्रश्न पूछ ले कि न्याय की जंजीर के लिए कि कौन सा शासक था जिसने न्याय की जंजीर लगवाई थी या न्याय की जंजीर के लिए याद किया जाता है या न्याय की जंजीर से कौन संबंधित है, तो उसका आपका उत्तर बनेगा जहांगीर। न्याय की जंजीर सोने की बनी थी। यह जंजीर आगरे के किले के शाह बुर्ज एवं यमुना तट पर स्थित पत्थर के खंभे में लगवाई गई थी। मुगल चित्रकला अपने चरमोत्कर्ष पर जहांगीर के शासनकाल में पहुंची। और यहीं पे अगर हमसे स्थापत्य कला की बात कर दी जाएगी तो स्थापत्य कला आपके शाहजहां के समय में थी। ठीक, इस्लाम स्वीकार नहीं करने के कारण सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने करवाई थी। मुगल काल में रुपए की सर्वाधिक ढलाई औरंगजेब के समय में हुई थी। ठीक है, मुगल कालीन सैन्य व्यवस्था पूर्णतः मनसबदारी प्रथा पर आधारित थी। मनसबदारी प्रथा अकबर ने प्रारंभ की थी। शिवाजी के मंत्रिमंडल को अष्टप्रधान कहा जाता था। अष्टप्रधान किसके मंत्रिमंडल को कहा जाता था? शिवाजी के मंत्रिमंडल को। अष्टप्रधान में पेशवा का पद सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं सम्मान का होता था। चौथ एवं सरदेशमुखी नामक कर, कर टैक्स शिवाजी के द्वारा लगाया गया था। चौथ, मराठे जब किसी राज्य को जीत कर उसे वापस कर देते थे, अपने पास नहीं रखते थे, जिस पे आक्रमण करते थे उससे जीतने के बाद उसी को वापस कर देते थे और वहां से एक बटे चार एक चौथाई हिस्सा राजस्व के रूप में प्राप्त करते थे, उसे चौथ कहा जाता है।
<coughs> सरदेशमुखी जब मराठे राज्य को जीतने के बाद अपने अधीन कर लेते थे और एक बटे दस हिस्सा राजस्व के रूप में लेते थे, उसे सरदेशमुखी कहा जाता था। बहादुर शाह द्वितीय यानी बहादुर शाह जफर अंतिम राजा थे अपने मुगल काल के, ठीक, मुगल काल के। तमिलनाडु स्थित तंजौर, तमिलनाडु में स्थित तंजौर चोल राजाओं की राजधानी थी। मंदिर स्थापत्य कला की जो द्रविड़ शैली है, द्रविड़ शैली और नागर शैली, ये शैलियां हैं, तो जो द्रविड़ शैली है ये का आरंभ जो है आपके पल्लव वंश के समय में हुआ था। श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाले चोल वंश का, का सबसे प्रतापी राजा राजेंद्र प्रथम थे, जो जिनका शासनकाल 1012 से 1044 तक ईस्वी तक था। सरा ए अदल, सरा ए अदल वस्त्र एवं अन्य वस्तुओं का बाजार था। अमीर खुसरो, जिसे तोता ए हिंद के नाम से भी जानते हैं, ने खड़ी बोली के विकास में अग्रणी भूमिका निभाई। खड़ी बोली के विकास में एक अग्रणी भूमिका आपके अमीर खुसरो ने भी निभाई है। पंजाब के हिंदू शाही राजवंश को, पंजाब के हिंदू शाही राजवंश को कल्लर ने स्थापित किया था। एनालेक्ट्स में चीन के दार्शनिक कन्फ्यूशियस के नैतिक एवं दार्शनिक विचार प्रस्तुत हैं एनालेक्ट्स में। इसका संबंध चीन से है। एनालेक्ट्स कन्फ्यूशसवाद का पवित्र ग्रंथ है। कल्हण की कृति है, कल्हण की रचना राजतरंगिणी है, जो कि महाभारत काल से शुरू होती है, ऐसा माना जाता है। इसका रचना काल 1147 से 49 ईस्वी माना जाता है। यह कविता के रूप में है और यह कश्मीर के इतिहास में वर्णित है। वराहमिहिर का जन्म उज्जैन के समीप कपित्था गांव में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। वराहमिहिर एक गणितज्ञ एवं खगोलज्ञ थे। उनकी महत्वपूर्ण पुस्तक में बृहद संहिता, बृहद जातक और पंच सिद्धांतिका जैसी उनकी महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं। बृहद संहिता में इन्होंने भवन निर्माण कला, वास्तुविद्या, वायुमंडल की प्रकृति आदि शामिल हैं। 1800 ईस्वी में हम्पी के भग्नावशेष कर्नल कॉलिन मैकेंजी के द्वारा प्रकाश में लाए गए थे।
हम्पी जो है आपका विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। यहाँ से अनेक भवनों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यहाँ एक विरूपाक्ष मंदिर है। यह स्थान आपका कर्नाटक में है, हम्पी कर्नाटक में है। भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित यह नगर, ठीक, यूनेस्को के द्वारा 1986 में विश्व के विरासत स्थलों की संख्या या सूची में शामिल किया गया है। आज इतना ही मित्रों, हमने आपको एक अच्छे प्रश्नों के संकलन देने की पूरी कोशिश की है और आगे भी ऐसे ही वीडियो आपके लिए प्रोवाइड कराते रहेंगे अच्छे-अच्छे प्रश्नों के साथ, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने मित्रों के साथ शेयर करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे वीडियो की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।